अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज मैं हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था कि हम किस तरह से Adobe Photoshop में हम न्यू डॉक्यूमेंट को ओपन कर सकते हैं। अब विंडोज़ में से जाके लेयर्स को सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है, और हमारे पास ये पैनल ओपन हो जाएगा लेयर्स का। इसको हम साइड पे कर देंगे, ठीक है। इसको थोड़ा सा साइड से पकड़ के थोड़ा सा इसका साइज़ इंक्रीज़ कर देंगे ताकि सारी लेयर्स हमें इजीली नज़र आती रहें। इसको साइड पे कर दिया, ये क्योंकि ये छोटा है तो इस तरह से हम इसको साइड पे रख देंगे ताकि इजीली बाकी पेज हम देख सकें। और यहाँ से हम क्रॉस भी कर सकते हैं अगर क्रॉस करना चाहें, ख़त्म करना चाहें, ठीक है। कैनवस से बड़ा कहाँ से करेंगे, यहाँ से पकड़ेंगे जस्ट और नीचे ड्रैग कर देंगे। ये हमारे पास लेयर्स पैनल ओपन हो चुका है। अब Adobe Photoshop में हम लेयर्स को क्यों लेते हैं? लेयर्स को हम इसीलिए लेते हैं क्योंकि हम एक स्टेप भी लेते हैं तो उसके लिए भी हमें नई लेयर लेनी पड़ती है। तो अब हमारे पास जो वाइट हमें कैनवस नज़र आ रहा है, ये हमारा वाइट बैकग्राउंड है, ठीक है। हम न्यू लेयर लेंगे, उस पर हम वर्क करेंगे, फिर जो हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा उसके लिए हम दोबारा नई लेयर लेंगे, ठीक है। अब चलते हैं, देखते हैं कि किस तरह से हम इस पर वर्क कर सकते हैं। ये जो अब हमारे पास बैकग्राउंड हमें लेयर नज़र आ रही है, ठीक है, यहाँ पे साथ में लॉक लगा हुआ है। इसका मतलब है जो कुछ भी हम बनाएंगे ना कैनवस के ऊपर, हमारा वो यहाँ पे सेव रहेगा, ठीक है। जैसे हम इलस्ट्रेटर में बनाते हैं तो चीज़ें हमारी गायब हो जाती हैं, तो ऐसा यहाँ पे बिल्कुल नहीं होता। जो चीज़ हम बनाएंगे वो यहाँ पे स्टोर रहेगी, वो यहाँ से गायब नहीं होगी, ठीक है। तो ये हमें ऑप्शन नज़र आया है, जैसे हमने उस पर क्लिक किया है कि हम इसमें चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। और इसी बैकग्राउंड लेयर के साथ आप देख सकते हैं लेफ़्ट साइड पे यहाँ पे हमें आई का ऑप्शन नज़र आ रहा है। इस पर हम क्लिक करते हैं तो इस पर क्लिक नहीं होता, ठीक है, फ़िलहाल। क्यों? क्योंकि इस इसके लिए हमें एक नई लेयर लेनी पड़ेगी, उसके बाद ये हाइड हो सकता है, अदरवाइज़ इस पर हम क्लिक नहीं कर सकते। लेकिन अब देखें हम जैसे ही क्लिक करते हैं तो वो हाइड हो जाती है बैकग्राउंड लेयर। अब हमारे पास जो हमारी फर्स्ट लेयर है, लेयर वन जो है, उसमें हमें प्रीव्यू में भी आप देख सकते हैं चेक नज़र आ रहे हैं, यानी कि ये ट्रांसपेरेंट है, इसका यानी कोई बैकग्राउंड नहीं है। ये देख सकते हैं आप सारे ये चेक बने हुए हैं, ठीक है। जो भी हम इमेज बनाएंगे, जो भी चीज़ हम बनाएंगे, सिर्फ वो इमेज ही होगी, उसका कोई बैकग्राउंड नहीं होगा। जबकि अगर हम बैकग्राउंड जो हमारे पास लेयर है उस पर जैसे क्लिक करते हैं तो उसका हमारे पास जो बैकग्राउंड है वो वाइट है, साफ़ पता चलता है, ठीक है। प्रीव्यू में भी देखेंगे वहाँ पे भी हमें उसका जो आ, कलर होगा वो वाइट ही नज़र आएगा। अब हम क्या करते हैं, कोई चीज़ ड्रॉ कर लेते हैं। मैं एक रेक्टेंगल ड्रॉ करती हूँ, जैसे मैंने उसे ड्रॉ किया है तो वो देखें प्रीव्यू में नज़र आ रहा है कि हम लेयर वन के ऊपर हम वर्क कर रहे हैं, ठीक है। जो हमने रेक्टेंगल बनाया है वो लेयर वन के ऊपर है। तो प्रीव्यू में भी आप देख सकते हैं बैकग्राउंड लेयर है वो उसमें शो नहीं हो रहा, बल्कि लेयर वन में शो हो रहा है। क्यों? क्योंकि हमारी सिलेक्टेड वही लेयर वन थी, इस वजह से प्रीव्यू में हमें रेक्टेंगल लेयर फर्स्ट में नज़र आ रहा है, ठीक है।
अब हम इसको मूव भी कर सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह, ठीक है। ये देखें, अगर कलर चेंज करना चाहें वो भी कर सकते हैं। अब हमने लेयर टू ली है, ठीक है, वहाँ पे भी हम ऐसे रेक्टेंगल ड्रॉ करेंगे तो ये वाला रेक्टेंगल लेयर टू में नज़र आएगा, ठीक है। इसको भी मूव कर सकते हैं हम, ठीक है। लेकिन ये Shapes जो हैं उनमें चेंजिंग, उनमें कलर चेंज या वो मूव तभी कर सकती हैं अगर हम उनको डिफरेंट लेयर्स के अंदर हम अगर ड्रॉ करेंगे, डिफरेंट लेयर्स में अगर बन, हम बनाएंगे। अगर हम सेम ही लेयर पे अगर हम बना लेते हैं तो वो कभी भी उनमें कोई चेंज नहीं हो सकता। अब देखें लेयर फर्स्ट के अंदर अगर हम चेंज करना चाहते हैं कलर वगैरह या जो भी चीज़, तो वो इजीली हो जाता है, लेकिन अगर हम सेम पे बनाएंगे तो वो कभी भी नहीं होगा। देखिए अब हम मूव भी कर सकते हैं इसको, जहाँ पे भी रखना चाहें हम इजीली रख सकते हैं, ठीक है। एक और बात कि कलर हम किस तरह से फिल करते हैं Shapes के अंदर। जब हम शेप ले लेते हैं, ड्रॉ कर लेते हैं, उसके बाद हमारे पास एक ग्रीन शो हो रहा है हमारे पास फ्रंट वाला, और बैक वाला हमारे पास जो ऑप्शन है कलर्स का वो वाइट नज़र आ रहा है। तो जो फ्रंट है वो हमारे पास फोरग्राउंड है, जो हमारे पास वाइट पोर्शन नज़र आ रहा है वो हमारे पास बैकग्राउंड है। तो फोरग्राउंड के लिए हम क्या प्रेस करते हैं, आल्ट प्लस बैक स्पेस, और बैकग्राउंड के लिए हम क्या प्रेस करते हैं शॉर्टकट की, कंट्रोल प्लस बैक स्पेस, तो वो शेप के अंदर कलर फिल हो जाता है, ठीक है। मैं आपको एक और चीज़ भी दिखा देती हूँ कि अगर हम एक ही लेयर के ऊपर वर्क करते हैं तो क्या होता है। ये देखिए हमने एक ही लेयर के ऊपर वहाँ पे ब्रश के ज़रिए हमने लाइंस लगा दी हैं कुछ, और यहाँ पे मैंने रेक्टेंगल ड्रॉ कर दिया है, यहाँ पे मैं एक इलिप्स ले रही हूँ, ठीक है। तो अब हम इनको मूव करने की कोशिश करते हैं। ये देखें अब एक एक शेप मूव नहीं होगी, बल्कि ये सारी Shapes एक साथ मूव होंगी और इनके अंदर कोई भी चेंज अब नहीं हो सकता। मैं पहले बता चुकी हूँ, क्योंकि अगर हम हर लेयर के ऊपर एक एक शेप लेंगे तो ही हम उनके अंदर चेंजेस कर सकते हैं, अदरवाइज़ हम चेंज नहीं कर सकते। अगर हम एक ही लेयर के ऊपर सारी चीज़ें बना लेते हैं तो वो हमारे लिए फिर प्रॉब्लम हो जाता है। तो व्यूअर्स ये थी आज की वीडियो कि किस तरह से हम लेयर्स को लेते हैं और उन पे वर्क करते हैं और किस तरह से सेम लेयर पे हम वर्क करते हैं तो हमें क्या इश्यूज़ हो सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको मेरा लेक्चर समझ आया होगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और bell icon का बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। इंशाअल्लाह फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।